आप लोग उनमें से हो क्या जो अक्सर ये कहते हैं जब भी घर में लड़ाई हो, आपस में लड़ाई हो, पार्टनर के साथ, बच्चों के साथ, फैमिली मेम्बर के साथ, वर्क प्लेस पे, रिश्तेदारों के साथ, तो आप अक्सर ऐसा बोलते हो कि मैं नहीं तुमसे बात कर रहा या मैं नहीं तुमसे बात कर रही, और पाँच मिनट के बाद आप फिर से उनके पास जाके बोलेंगे बस बता दिया, बस ये लास्ट ही करी थी, इसके बाद तो दोबारा बात करने वाली नहीं हूँ मैं। मैं नाराज़ हूँ यार, पूछ तो लो मैं नाराज़ क्यों हूँ, मेरे मतलब भाव भाव से नहीं पता चल रहा, मैं ज़ोर से पटक रही हूँ बर्तन, समझ नहीं आ रहा। मतलब this is just one statement. अगर आप ये सुन रहे हैं और ये स्माइल दे रहे हैं और मुस्कुरा रहे हैं और मंद मंद मुस्का रहे हैं, I am very sure you are one of the signs which I am going to be talking about today. आज के साइन होने वाला है, हाँ जी, कैंसर। नमस्कार, welcome to nitty gritty with doctor Neeti Kaushik, और आज हम बात करने वाले हैं sun sign cancer की। अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से cancer sun sign है या आपका सन राइजिंग या मून राइजिंग है, तो आप या तो हंड्रेड परसेंट रेजोनेट करोगे या एटी परसेंट रेजोनेट करोगे, depending on what kind of an importance does that sign has in your chart. तो कुछ बातें वीडियो के एंड तक बने रहिएगा, क्योंकि एज ऑलवेज मैं पोल तो खोलती हूँ, हर sun sign की खोलती हूँ, तो आपकी भी खुलने वाली है। और उसके बाद लास्ट में मैं क्या बताऊंगी उन सब लोगों के लिए जो कैंसर वाले लोगों से रिश्ते में हैं या उनके लाइफ पार्टनर्स हैं या पेरेंट्स हैं या वर्क प्लेस पे हैं या फैमिली मेम्बर्स हैं या रिश्तेदारी में हैं, उन सब के लिए तीन ऐसी एडवाइजेस दूंगी जो कि मतलब Magical एडवाइजेस होंगी और आप इनका इस्तेमाल करके, प्रयोग करके आप टू हंड्रेड परसेंट अपनी लाइफ में मस्त सक्सेसफुल रहेंगे। So let's begin. They can easily see through lies. मतलब आप लोग सेकंड्स में भांप जाते हो कि अगला बंदा सच बोल रहा है या झूठ, और वो झूठ पे झूठ बोले जा रहा है और आप हम्म, हम्म कर रहे हो और अंदर ही अंदर मुस्का रहे हो, बेटा और लगा ले, बेटा और झूठ बोल ले। आप उनमें से नहीं हो कि पहली झूठ बोलते ही आप उसको रोक दो कि मुझे पता है तू झूठ बोल रहा है, अनलाइक स्कॉर्पियंस, राइट। तो आप सिर्फ हम्म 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 करते रहते हो और मन ही मन में सोचते रहते हो, बेटा देखना चाहता हूँ मैं तू किस लेवल तक झूठ बोल सकता है या बोल सकती है। आप लोग डिस्टेंट और क्लिंगी दोनों सेम टाइम पे रह सकते हो, मतलब आपको आता है, आपको किसी से चिपकना भी आता है और किसी से दूर रहना भी आता है, और सेम टाइम पे जो मैंने बिगिनिंग में एग्जाम्पल दिया, पापा बैठे हैं, मम्मी बैठी हैं, दोनों में से एक कैंसेरियन है, तो वो क्या करेंगे, फ़ोन से मैसेज भेजेंगे, I am not talking to you because you hurt me in this manner. अगले बंदे ने देख लिया कि वो स्क्रोल आया लेकिन ब्लू टिक नहीं लगने दिया क्योंकि पूरा मैसेज नहीं पढ़ा या ऊपर से देख लिया, अदरवाइज समझ में आ जाएगा ब्लू टिक है। और फिर आप उठ के जाएंगे, उठ के जाके गिलास धम से वहाँ रखेंगे बताने के लिए कि ये सब है। फिर थोड़ी देर में आपको लगेगा the other person is not reacting, तो आप जाके सेम सोफे पे साथ में बैठ जाएंगे और बैठ के थोड़ा सा पास बैठेंगे। फिर उसके बाद थोड़ा सा हाथ लगा के बोलेंगे ठीक से बैठा नहीं जाता, खुद छेड़ेंगे, खुद क्लिंगी होंगे और खुद ही आप इस तरह से बिहेव करेंगे। यानी you are so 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 good in gathering और अट्रैक्टिंग अटेंशन, because आपको लगता है कि बस जो मैंने कह दिया ना उसको हाथ के हाथ सुन लो और मेरी मान लो और मेरी बातें समझ के चलो। आप एक साथ ओवर थिंकिंग भी कर सकते हैं, ओवरवर्क्ड भी रह सकते हैं। मतलब आप सोच रहे हैं 500 चीज़ें दिमाग में चल रही हैं, घर से लेके बच्चों से लेके काम से लेके वर्क प्लेस से लेके बॉसेस से लेके, मतलब everything you are thinking, you are over thinking rather. दिमाग में आपके ना ट्वेंटी फोर बाय सेवन वो थिंक टैंक चलता रहता है। इनफैक्ट प्लानिंग कमीशन वाले होने चाहिए ऐसे लोग, तो वो थिंक टैंक जो चलता है वो भी करते रहते हैं और साथ साथ में बुड़बुड़ाते भी रहेंगे और वरी भी करते रहेंगे कि ये तो ऐसे नहीं था, ये तो ऐसे नहीं था, ये ऐसा नहीं हुआ तो क्या होगा, वैसा नहीं हुआ तो क्या होगा, अभी मैंने बुक करनी है ओला और मैंने वहाँ जाना है और अगर वो टाइम से नहीं आया तो क्या होगा, और आप बुक भी नहीं कर पा रहे हैं because you are consistently, your mind is at the all the time chatter box together. Fourth important thing, you experience twenty moods in twenty seconds. मतलब आप अभी इतनी ज़ोर से खिलखिला के हंस रहे होते हो किसी बात को लेके, अचानक से कोई बहुत सैड सी कोई झलक देखी टीवी पे या कहीं पे और तुरंत से आप एकदम से सैड हो जाते हो। आप सेकंड्स नहीं लगाते हो और फिर उसके बाद आपने देखा कि वहाँ से उठ के दूसरे रूम में गए, वहाँ बच्चे डांस कर रहे हैं तो आपको लगेगा अच्छा मैं भी डांस कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, और आप उनके साथ उसी माहौल में हो जाएंगे। मतलब आप बहुत जल्दी से अपने आप को रच बस लेते हो, आपके मूड्स जो हैं आप जल्दी से जिस सिचुएशन में हैं अपने आप को उस सिचुएशन में फटाफट ढालते हो। You don't take time to get into that situation. Party mode तो quickly party mode on, happy mode तो हैप्पी मोड ऑन, मतलब चिलम चिली वाला तो वो मोड ऑन, गुस्से वाला नाराज़गी तो वो मोड ऑन, और बहुत जल्दी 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 से ड्रास्टिक चेंजेस आ जाते हैं। The next thing is that you are able to change and cancel your programs और प्लान्स द लास्ट मिनट. आपको मन में ये आता है कि आपके फ्रेंड्स ने सबने कहा यार शाम को मिलेंगे, आज तो बहुत ही बढ़िया, शाम को हम पार्टी करेंगे, बैठेंगे इकट्ठे, गपशप लगाएंगे, सब लोग बैठेंगे। आप बोलेंगे हाँ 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 मैं आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, या मैं आ रही हूँ, आ रही हूँ, आ रही हूँ। उसके बाद शाम को आप ध्यान देंगे, नज़र आएगा आपको कि यार बारिश हो रही है, अरे यार छोड़ बारिश में कौन जाएगा, घर पे ही मंगा लेता हूँ। और आप वहीं से हाथ के हाथ ऑर्डर करेंगे और वो आपका सामान घर आ जाएगा और आप फैमिली मेम्बर्स के साथ कहेंगे चलो let's have party here only. और वहाँ कुछ भी बहाना मार के, कुछ भी बहाना मार के आप टाल जाएंगे कि मैं नहीं आ पा रहा यार, ऐसा हो गया वैसा हो गया करके टाल जाएंगे आप। Next important thing about you are, you are very very family oriented person. आपके लिए परिवार आपकी जान है, बच्चे आपकी जान है, आपका परिवार, आपके सिबलिंग्स, एवरीबडी, मतलब you for you they are the most important things in your life, more so rather I should say most important रिश्ते in your life is your family. अगर आपको पूछा जाए आपकी लाइफ में सबसे इम्पॉर्टेंट क्या है, आपके लिए परिवार होगा। आप कभी नहीं कहेंगे कि आपके लिए नौकरी इंपॉर्टेंट है या कुछ और इम्पॉर्टेंट है, बिकॉज आप जैसे जो कैंसेरियंस होते हैं फॉर देम वो दिल के अंदर करीब होते हैं अपनी फैमिली के, और उनको वहाँ से ज़रा सा भी कुछ हो जाता है ना तो ये छटपटा जाते हैं, because for them family is more important, most important rather I should say. आपकी याददाश्त बड़ी अच्छी है, मतलब याददाश्त से ज़्यादा अच्छी आपकी संभाल है चीज़ों की। अगर आपसे कोई आके बोलेगा कि यार वो मुझे ना एक बिल नहीं मिल रहा, मैंने ये वो वाला बिल कहीं रखा था। वो बोलेंगे हाँ हाँ है है, मैंने संभाल के रखा हुआ है। और अगर वो पास में नहीं भी होते हो तो कोई फ़ोन करके भी पूछे वो चीज़ कहाँ है तो आप बड़े तरीके से बता देते हो, वो वाली अलमारी खोलना, उसमें सेकंड ड्रॉर खोलना, सेकंड ड्रॉर में फाइल नंबर थ्री, उसके अंदर ये वाला पेपर पड़ा है, वो निकालो, वहाँ है। That's how you are so meticulous in terms of your organizational skills, which is stupendously amazing, because आपको लगता है आपके दिमाग में in spite of the fact that you are so busy, still आपकी यादाश्त बहुत मस्त और मज़े की होती है। You enjoy finer things in life. आपको हर चीज़ फिनिश में चाहिए। You love to you know look at things which are और use things which are the best. मतलब आप नहीं चाहते हो कि कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहे। You always feel like you know your your attire has to be good. आप गुड लुकिंग दिखने चाहिए, आप अच्छे से you you love to dress well, you love to treat well, you love to take good care of yourself, because आपके लिए मी टाइम बहुत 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 इंपॉर्टेंट होता है और आपको अच्छा लगता है अपने आप को पैम्पर करके, स्पेशली जब दूसरा पर्सन आपको पैम्पर नहीं करता तो आप कहते हो ठीक है भैया तुमने नहीं किया, मैं अपने आप करता हूँ। तो आप शॉपिंग पे निकल जाओगे, आप अपना पेडिक्योर मैनिक्योर कराने निकल जाओगे, आप अपना हेड मसाज कराने निकल जाओगे। मतलब you know how to take good care of yourself whether anybody is doing it और not doing it for you. आपको अगर किसी चीज़ में से निकलना है बाहर तो आप चुपचाप से ये नहीं कहते हो कि okay fine I am I am done for the day, या I have मेरी तुम्हारी नहीं बन रही, मैं आई आई विड्रॉ या मैं निकल जाता हूँ। आप बोलोगे ठीक है मैं इसमें से निकल रहा हूँ, लेकिन थोड़ा सा ड्रामा श्रामा करके निकला जाए ना, ऐसे कैसे, अगले को भी तो पता चलना चाहिए कि हाँ कुछ हुआ है। तो आप उनमें से हैं जो चीज़ों को थोड़ा सा ड्रामेटिक करके, मतलब उसमें थोड़ा मसाला लगाकर और उस चीज़ों को इस तरह से पेश करते हैं और फिर निकलना चाहते हैं। That is how you are. अब आपकी एक पोल खोली जाए, काफ़ी सारी चीज़ें तो मैंने बता दी आपके बारे में। सो, पोल खोलनी है तो आपको ये मुझे बताना पड़ेगा, आप ना मतलब पब्लिक में तो आप इतने शाय हो, इतने शाय हो, हाँ जी, हम्म, हम्म, जी जी, बहुत कम बात करनी, फर्स्ट इंप्रेशन लाइक कोई कहेगा वाओ यार वाओ, और जैसे ही आप कोई गया अपने रूम में आए, उसके बाद बिंदास, जूता वहाँ, चप्पल वहाँ, खुद सामान वहाँ, पर्स यहाँ, चीज़ें वहाँ, दस मस्त बिल्कुल। और अगर म्यूज़िक चल रहा होगा तो आप डांस करना भी शुरू कर दोगे, आप अपने पूरे फुल टू मूड में आ जाओगे। तो आपके अंदर ये हुनर है कि सामने दुनिया के मुझे कैसा चेहरा दिखाना है और जब मैं अपने सेल्फ में हूँ तो मुझे कैसा चेहरा दिखाना है अपने आप को। यानी you are a kind of a person who can very clearly and very simply you know come into two different areas of your life. आप एक इस तरह से भी पहचान दिखाते हैं और आप एक इस तरह से भी पहचान दिखाते हैं अपनी, तो वो दिखाते नहीं है, वो खुद के लिए होती है। So this is the kind of person you are. So you can be really really wild when you are with your own self. Next important thing is it's very very almost I should say it's impossible for you to let go things.
आप चीज़ों को ना ज़िंदगी में, जैसे आप कहते हैं ना वो आ, मैंने आपको एग्जाम्पल दिया था कि वो बिल संभाल के फ़ाइल में रखा होता है, ऐसे ही आपकी दिल की फ़ाइल के अंदर ना बहुत सारे दर्द होते हैं ना, तो वो मतलब आपके लिए लेट गो करना सबसे मुश्किल काम है। तो मैं आपको एक बात ज़रूर बोलूँगी, अगर ज़िंदगी में आगे बढ़ना है ना तो लेट गो करना सीख जाओ। और हम ग्रैटिट्यूड जर्नल हम में से बहुत सारे लिखते हैं, so this piece of advice is for you, please start letting go. When I say let go, let go specially when whenever there is a full moon. Full moon rituals होते हैं, मेरी कुछ वीडियोस में मैंने बताया भी होगा, otherwise I will conduct a workshop wherein I explain it to you how to actually let go and what all to do in those. So please start letting go, that's going to help you immensely in your life. आप बहुत रिलीव्ड एंड रिलैक्स्ड फील करोगे, तो जो बाउट्स आपके आते हैं ना ऊपर नीचे वाले, वो सारे आराम से काम हो जाएंगे आपके लिए। Next important thing is about you is that you love unconditionally. मतलब आप अगर किसी से प्यार करते हो ना तो उसके नीचे कंडीशंस नहीं लगाते हो वन टू थ्री फोर की ये मुझे इतना करेगा तो मैं करूँगी करूँगी, या ये मुझसे इतना ऐसा ऐसा करेगा तो, या मेरे बच्चे मेरे लिए ये करेंगे तो। It's just unconditional love for you and your friends and your people are forever forever ones. आप उनमें से नहीं हो जो आज इससे दोस्ती कर ली, कल को उससे कर ली, तीसरी परसों को उससे कर ली। आपके फ्रेंड्स जो होते हैं ना वो लाइफ लॉन्ग लास्टिंग फ्रेंड्स होते हैं और आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है उनके साथ ज़िंदगी भर एक रिश्ता निभाना। सालों साल आप ना मिलोगे उसके बावजूद भी जब भी मिलोगे तो वही सेम गर्म जोशी से मिलोगे, वही सेम प्यार से मिलोगे, वही सेम अपनेपन से मिलोगे, वही सेम वार्मथ से मिलोगे। और आप कभी भी ना you will never feel tired of of your friends. मतलब ऐसा नहीं है कि आप यू यू फील टायर्ड, कितने साल हो गए या इतना टाइम हो गया या हम इतने घंटों से साथ हैं। You not those kinds. वो कहते हैं ना सच्ची यारियाँ होती हैं आपके साथ में, और सिमिलरली सच्चे रिश्ते भी होते हैं। आप अपनी तरफ से एटलीस्ट जो एफर्ट करते हो वो सच्चा होता है, अगली तरफ से हो या ना हो, आपकी तरफ का एफर्ट कभी भी झूठा या दिखावा नहीं होता। अब मैं बात करती हूँ जो मैंने लास्ट बोला था आपसे कि मैं उन लोगों से बात करने वाली हूँ जिन जो लोग कैंसेरियंस के साथ रिश्ते में हैं, बिकॉज आपको भी तो लाइफ में मिठास घोलनी है ना। तो आपको मैं तीन चीज़ें बताऊंगी, ये तीनों चीज़ें करोगे ना तो फिर देखो कैसे मैजिक होता है आपकी लाइफ में। पहली चीज़, अक्सर good night honey, good night sweetie, good night my baby, good night my child, good night my sweetheart. आपको जो भी ऐसे करके जो भी एडजेक्टिव्स यूज़ करने हैं, आई मीन टू से आप कोई भी एडजेक्टिव्स यूज़ कर सकते हो, आपका एक परसिस्टेंटली गुड नाइट मैसेज जाना ज़रूरी है, क्योंकि वो हैप्पी होके सोएंगे। अगर आपकी लड़ाई भी हुई है ना तो भी आप गुड नाइट मैसेज का एक्चुअली मैजिक देख लेना, सच में it works. Second important thing, आप उनकी तारीफ़ पूरे दिन में अगर एक बार भी कर दोगे तो वो जो उनकी बैटरी चार्ज होती है ना वो चौबीस घंटे तक चार्ज रहती है। और स्पेशली किसकी तारीफ़? तारीफ़ उनके बालों की, तारीफ़ उनके अटायर की, how they dress up, how they look. तो उससे, वैसे तो ये बड़ा कॉमन सा फिनोमिनन है, this is for all the women but specifically for the Cancerians, because They actually long for that that praise, they actually long for that uh, happiness which they they expect from the other partner. Third important thing, हर महीने एक बार कैंडल लाइट डिनर के लिए ज़रूर ले जाया करो, या ले जाया करो या उन्हें बिठा के करा दिया करो। और uh, उस टाइम उनके बारे में थोड़ी सी पाँच छः सात अच्छी बातें कर लेना, पूरा महीना अच्छा जाने वाला है। फिर वो जो इमोशंस का बाउट ऊपर नीचे ऊपर नीचे आता है ना, in spite of that bout happening they will still say नहीं यार चाहे ठीक है यार कैसा भी है फिर भी प्यार तो करता है यार, फिर भी मेरा ध्यान तो रखता है या रखती है। Either ways, these are the three tips which I am giving to all those who are in a relationship with a Cancerian so that you can be better off in terms of bringing your relationship to a next level. आज अब हम बात करेंगे लास्ट पॉइंट्स की जो मैं हमेशा हर उसके साथ करती हूँ। आपका लकी कलर है सिल्वर, आपका लकी स्टोन है पर्ल, आपका लकी डे है मंडे, आपका लकी नंबर है टू या एट, लकी मेटल है सिल्वर, सिल्वर कलर भी और सिल्वर मेटल भी। Too much of silver, I will never recommend you to wear too much of silver और use too much of a silver. उसके पीछे एक रीज़न है, आप वाटर एनर्जी से, मून एनर्जी से गवर्न हैं, तो मून एनर्जी जब टू मच हो जाती है तो वो इमोशंस ऊपर नीचे जाते हैं। आपके लिए moon meditation will work wonders for you, because जब भी आप फुल मून होगा उसमें बैठ के आप दस मिनट कोई भी चैंट लगा के आंख बंद करके शांति से सिर्फ सुनेंगे, अगर आपसे मेडिटेशन नहीं होती और अगर आप मेडिटेट करेंगे तो either ways whatever you do is going to be magically helping you. And silver colour should not be use too much, and in fact I will say always कि कोई भी कलर बहुत ज़्यादा यूज़ करना अच्छा नहीं होता। Your symbol is crab, your element is water, your planet is moon. You are compatible with Cancer, Capricorn, Scorpio and Pisces, and you are less compatible with Geminis, Aries and Sagittarius. So ये सब रहा हमारा आज की राशि Cancer, and I am sure जैसे आ, आपने सुना होगा, आपको हंसी भी आई होगी, आपको मज़ा भी आया होगा। Please enjoy, share it with all your friends and family, those of them who fall under this sign और have somebody और the other in this sun sign specifically. तहे दिल से वंस अगेन शुक्रिया आपको बोलूँगी इस बारे में, क्योंकि इस सीरीज़ को इतना सारा प्यार देने के लिए। आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में इसके बारे में भी लिखिएगा और ये भी लिखिएगा कि आप और ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो मुझसे जानना चाहते हैं। हाँ, कुछ लोगों ने कहा था कस्प्स के बारे में मैं ज़रूर बात करूं।